तो hello guys, welcome to your on classes, diploma classes. तो चलिए, मैंने आपको जैसे बताया था कि मैं SSC JE का तैयारी करा रहा हूँ, तो मैंने आपको फ्लूइड मैकेनिक्स का जो चैप्टर नंबर वन है ओ सी एफ, उसका मैंने सारा वीडियो डाल चुका हूँ मैं अपने चैनल पे, तो वो जाकर देखें, आपको पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए मैं नेक्स्ट सब्जेक्ट डालता हूँ, मैं नेक्स्ट सब्जेक्ट का लेकर आया हूँ जो है IRRIGATION ENGINEERING। IRRIGATION ENGINEERING में जो जो Syllabus है, Syllabus के अनुसार मैंने ये वीडियो प्रिपेयर कर रहा हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो Syllabus है वो SSC JE को मद्देनज़र देखते हुए रखा गया है। तो फर्स्ट जो है आपका, ये फर्स्ट जो लेक्चर है वो लेक्चर नहीं, ये आपका फर्स्ट Syllabus है, क्या पूछा जाता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल चलिए हम लोग Syllabus की ओर मूव ऑन करते हैं। तो फर्स्ट ऑल हम लोग देख रहे हैं, देख रहे हैं, देख रहे हैं कि IRRIGATION ENGINEERING में फर्स्ट जो Syllabus है वो है introduction of engineering. First of all कि IRRIGATION ENGINEERING, ENGINEERING IRRIGATION होता क्या है उसके बारे में हम उसको इंट्रोडक्शन देंगे। तो इसको इंट्रोडक्शन में फर्स्ट ऑफ ऑल डेफिनेशन हो जाएगा और उसका एडवांटेज, डिसएडवांटेज और क्यों नेसेसरी है, क्यों मुझे ज़रूरत है इंजीनियर, IRRIGATION ENGINEERING क्या, उसके बारे में हम देखेंगे जो नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसके बारे में। तो फर्स्ट और उसका फैक्टर, किस किस फैक्टर पे किस किस फैक्टर पे जो मेरा इंजीनियरिंग है, जो नेसेसिटी ऑफ IRRIGATION का, उस पे देखेंगे किस किस फैक्टर पे गवर्न करेगा मेरा इंजीनियरिंग, IRRIGATION ENGINEERING। तो first of all introduction of engineering है। सेकंड जो यूनिट है वो है unit of method of IRRIGATION ENGINEERING। जो method of IRRIGATION ENGINEERING में जैसे कि हो गया लिफ्ट IRRIGATION, फिर surface IRRIGATION, sub surface, furrow, border, check, zigzag, सब इसी में आ जाएगा, method of IRRIGATION में ही आ जाएगा। तो उसके बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। उसके बाद है आपका जो थर्ड यूनिट है वो है water requirement of crop. Water requirement of crop, कितना वाटर को, कितना क्रॉप को वाटर चाहिए उसके बारे में पढ़ेंगे कि क्रॉप को कितना वाटर चाहिए, सीजनली कितना चाहिए, खरीफ क्रॉप में कितना चाहिए, रबी क्रॉप में कितना चाहिए, जब पेरेनियल, जब IRRIGATION नहीं हो रहा है तो उस केस में क्या करेंगे, उस फैक्टर के बारे में पूरा हम लोग डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट है हम क्या पढ़ेंगे उसके बारे में, ड्यूटी क्या है, डेल्टा क्या है, बेस पीरियड और क्रॉप पीरियड। जो ये जो पॉइंट है ना, ड्यूटी, डेल्टा, बेस पीरियड और क्रॉप, क्रॉप पीरियड, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है SSC JE में, direct to the point, to the point और टू दी सब्जेक्ट पूछा जाता है, टू दी डेफिनेशन पूछा जाता है। तो ड्यूटी, डेल्टा, बेस पीरियड। फिर आगे हम लोग देखेंगे सॉइल वाटर रिलेशनशिप, कि क्या वाटर के साथ क्या रिलेशनशिप है सॉइल का, उसके बारे में। फिर उसका एफिशिएंसी देखेंगे, फिर उसका एरिया ऑफ एग्रीकल्चर, मतलब किस किस, आ, किस किस एरिया पे वो डिपेंड करेगा, अनकल्टिवेटेड IRRIGATION है, कल्टिवेटेड है कि ग्रॉस है कि आ, क्रॉस ड्रेनेज है उसके बारे में देखेंगे। तो एरिया ऑफ एग्रीकल्चर देखेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे जो नेक्स्ट हम लोग का यूनिट है वो डैम और स्पिलवे। जो डैम और स्पिलवे, तो डैम और स्पिलवे में क्या होगा, क्लासिफिकेशन ऑफ डैम, किस किस टाइप का डैम होता है, क्लासिफिकेशन जैसे कि gravity, earthen, arcane, masonry, ETC, जिस टाइप का डैम है उसके बारे में और उसके कंपोनेंट के बारे में और उसके फैक्टर के बारे में पूरा हम लोग डिटेल से डिस्कस करेंगे। जो मेरा चैप्टर नंबर, जो यूनिट नंबर मेरा फोर है डैम और स्पिल में, उसके फैक्टर। उसके बाद हम लोग देखेंगे कैनाल और चैनल, कैनाल क्या है, चैनल क्या है, कैनाल और चैनल के बारे में। तो डिफरेंट टाइप्स का कैनाल होता है उसके बारे में, और उसका आ, फिर कैनाल लाइनिंग के बारे में देखेंगे, डिटेल से देखेंगे हम लोग। जैसे जैसे मैं लेक्चर लेते आऊँगा आपका प्यार मिलता रहेगा तो मैं और अच्छे से मोटिवेट होकर और अच्छे से लेक्चर लाऊंगा। तो लास्ट जो है मेरा, जो मेरा हाइड्रोलिक, हाइड्रोलॉजी, हाइड्रोलॉजी में फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग क्या देखेंगे कि measurement of rainfall, measurement rainfall, run off of efficiency and rain gauge. Rain gauge से क्वेश्चन पूछा जाता है, रनर से, रन ऑफ एफिशिएंसी से न्यूमेरिकल। तो रेन गेज क्या है उसके बारे में, हाइड्रोलॉजी के बारे में, नेचर के बारे में हम लोग जानेंगे। उसमें हाइड्रोलॉजी साइकिल होता है, उसमें प्रेसिपिटेशन, इवोपरेशन, कंडेंसेशन, ईटीसी इसमें आते रहता है हाइड्रोलॉजी में। और जो हम नेक्स्ट है क्रॉस ड्रेनेज वर्क, की क्रॉस ड्रेनेज वर्क क्या है उसके बारे में। तो चलिए, और जो भी कुछ छूटा होगा उसमें हम ऐड करेंगे वाटर IRRIGATION में, जो कि IRRIGATION ENGINEERING में जो कि एक इंपॉर्टेंट है आपका SSC JE के मद्देनज़र में। तो चलिए, आपका जो लेक्चर आएगा वो फर्स्ट जो लेक्चर आएगा वो लेक्चर आएगा introduction of IRRIGATION ENGINEERING। तो चलिए, आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए अगले वीडियो, वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।